Hello everyone watching this video presentation. आज मैं आपको 10 मिनट के अंदर ह्यूमन बॉडी में जो 206 बोन्स पाई जाती हैं उनको याद कराने जा रहा हूं। तो आप 10 मिनट ध्यान से मेरे इस लेक्चर को सुनिए और 10 मिनट बाद आपको गारंटी है, अगर आपने ध्यान से सुना तो 206 बोन्स आपको याद हो जाएंगी। ह्यूमन स्केलेटन दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, अपेंडिकुलर स्केलेटन और एक्सियल स्केलेटन। अपेंडिकुलर स्केलेटन में 126 बोन्स होती हैं और एक्सियल स्केलेटन में 80 बोन्स होती हैं। तो टोटल मिला के होती हैं 206 बोन्स। तो पहले शुरुआत करेंगे अपेंडिकुलर स्केलेटन से, जिसमें कि 126 bones are present. Appendicular skeleton is divided into appendages and girdle. Appendages में आते हैं फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब। तो शुरुआत करते हैं फोर लिम्ब से। आपके सामने डायग्राम देखिए, फोर लिम्ब में humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal और फेलेंजेस, ये सारी बोन्स आपके सामने मार्क्ड हैं। एक ह्यूमरस, एक रेडियस, एक अल्ना, आठ कार्पल रिस्ट बोन जो होती हैं, पांच मेटाकार्पल और चौदह फेलेंजेस जो कि उंगलियों में होती हैं। ठीक है, तो टोटल मिला के आता है थर्टी। हाथ कितने हैं आपके? दो, तो सिक्सटी बोन्स, एक हाथ में तीस बोन्स, तो दोनों हाथ में सिक्सटी बोन्स। ठीक है, आपको देखिए अब ध्यान से जो ट्रिक मैं बताने जा रहा हूँ, नाम आपको कितने याद करने हैं? Humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal, phalanges, छः नाम याद करने हैं। अगर आपने छः नाम याद कर लिए तो आपको कितनी बोन्स याद हो गई? Sixty bones. Now the hind limb. Hind limb का डायग्राम देखिए, फीमर, पटेला, पटेला मतलब जो नी कैप होता है, घुटने की हड्डी जो होती है उसको पटेला बोलते हैं। Femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals और फेलेंजेस। फेलेंजेस यानी कि वही उंगलियों की जो हड्डियां होती हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर थोड़ा सा गिनती में फ़र्क है। कार्पल हाथ में आठ थी, यहाँ पर टार्सल पैर में हाइंड लिम्ब में सात होती हैं। बाकी मेटाकार्पल, मेटाटार्सल एक ही गिनती की हैं। फेलेंजेस दोनों हाथ पैर में एक ही गिनती के होते हैं। अब हाइंड लिम्ब में आपको नाम कितने याद करने हैं? फीमर, पटेला, टिबिया, फिबुला। अच्छा, कार्पल और टार्सल आपको याद नहीं करना है अलग अलग। फोर लिम्ब में होता है कार्पल, तो टांग में आ जाइए तो कार्पल का टा कर दीजिए, टार्सल हो जाएगा। हाथ में होता है मेटाकार्पल, तो ये टांग में आ गया तो मेटाटार्सल हो गया। और फेलेंजेस तो वही है नाम, सेम नाम है। तो अब आपने फोर लिम्ब में कितने नाम याद किए थे? छः नाम। यहाँ पर कितने नाम एक्स्ट्रा हो गए? टार्सल तो आपको याद ही नहीं करना है क्योंकि कार्पल टार्सल मिलता जुलता नाम है, मेटाकार्पल मेटाटार्सल ये भी मिलता हुआ नाम है, फेलेंजेस एक ही नाम है। तो जो एक्स्ट्रा नाम आपको याद करने हैं वो है फीमर, पटेला, टिबिला, टिबिया और फिबुला, चार नाम और याद करने हैं। और हाथ में आपने कितने नाम याद किए थे? छः। और हाइंड लिम्ब में यहाँ कितने नाम याद करने हैं? चार। तो टोटल कितने नाम आपको याद करने हैं? दस। हाइंड लिम्ब में कितनी बोन्स होती हैं? देखिए आपके सामने लिखी हुई हैं, थर्टी बोन्स होती हैं। तो दोनों हाइंड लिम्ब में कितनी बोन्स हो गई? सिक्सटी।
हाथ में कितनी थी? 60। तो ओवरऑल हाथ पैर मिला के कितनी बोन्स हो गई? 120 बोन्स। नाम कितने याद करने हैं आपको? छः नाम आपने फोर लिम्ब में याद किए थे, चार नाम यहाँ और याद कर लीजिए। तो 10 बोन्स के अगर आपने नाम याद कर लिए तो आपको 120 बोन्स के नाम याद हो जाएंगे। Clear? Now the girdles. Girdles यानी कि पेल्विक गर्डल और पेक्टोरल गर्डल। गर्डल उन हड्डियों को कहते हैं जो कि हमारे फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब को हमारी बॉडी से जोड़ते हैं। तो पेक्टोरल गर्डल जो कि हाथ को हमारी बॉडी से जोड़ता है और पेल्विक गर्डल जो कि पैर को हमारी बॉडी से जोड़ता है। तो अब पहले देखते हैं पेक्टोरल गर्डल। डायग्राम देखिए, दो हड्डियां होती हैं इसमें, एक स्कैपुला और एक क्लेविकल। क्लेविकल जिसको कि कॉलर बोन भी कहते हैं। तो पेक्टोरल गर्डल में कितनी हड्डियां हो गई? दो हड्डियां। पेक्टोरल गर्डल हैं कितने अपने? राइट और लेफ्ट दोनों साइड है ना, तो दो पेक्टोरल गर्डल, एक पेक्टोरल गर्डल में दो बोन, तो टोटल चार बोन हो गई। पेल्विक गर्डल, इसमें तीन बोन्स होती हैं, इलियम, इस्चियम और प्यूबिस। ये तीनों ही फ्यूज्ड होती हैं, तो इसलिए इन तीनों को मिला के एक नाम कहा जाता है, इनोमिनेट बोन। तो एक पेल्विक गर्डल में एक बोन, तो दो पेल्विक गर्डल में दो बोन, तो टोटल गर्डल्स में कितनी बोन हो गई? पेल्विक में दो, पेक्टोरल में चार। क्लियर? अब यहाँ पे आपको कितने नाम याद करने हैं? एक नाम याद करना है आपको इनोमिनेट बोन, और पेक्टोरल गर्डल में आपको दो नाम याद करने हैं, स्कैपुला और क्लेविकल। तो टोटल गर्डल में आपको तीन नाम याद करने हैं। और उधर आपने अपेंडेजेस में कितने नाम याद किए थे? दस नाम, यानी कि टोटल आपको तेरह नाम याद करने हैं। और तेरह नाम याद अगर आपको हो गए तो आपको टोटल 126 बोन्स के नाम याद हो जाएंगे। Now comes the axial skeleton. Axial skeleton में 80 बोन्स प्रेजेंट होती हैं। इनको भी आपको मैं नाम याद करने का तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले क्रेनियम यानी कि हेड की बोन्स आप देखिए, क्रेनियम में आठ bones, eight bones are present. आपके सामने नाम लिखा है parietal, occipital, facial, sphenoid, ethmoid और टेम्पोरल। ठीक, अब ये याद कैसे होगा? इसके देखिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर क्रेनियम के सामने पॉफसेट, P O F S E T. ये parietal, occipital, facial, sphenoid, ethmoid और टेम्पोरल के इनिशियल्स मैंने लिख के बना दिया एक टर्म पॉफसेट। अब इसके शुरुआत में यानी कि जो पहला अल्फ़ाबेट है और जो आखिरी अल्फ़ाबेट है पी और टी, इसके आगे आप लिख दीजिए टू टू, पी भी टू लिख दीजिए और टी भी टू लिख दीजिए, बाकी सबके सामने वन लिख दीजिए। यानी कि पी टू है, टी टू है, बाकी सब वन है। यानी पराइटल वो दो होती हैं, टेम्पोरल वो दो होती हैं, बाकी जितनी बोन्स हैं वो सब सिंगल होती हैं। तो टोटल क्रेनियम में एट बोन्स प्रेजेंट हैं। ठीक, अब आप ये पॉपसेट याद रखिएगा तो आपको क्रेनियम की बोन्स याद रहेंगी। नेक्स्ट फेस की बोन्स, अब आप देखिए फेस में 14 बोन्स होती हैं, नाम आपके सामने लिखे हुए हैं, lacrimal, mandible, nasal, maxilla, nasal concha, palatine, vomer और जाइगोमेटिक, ये सारे नाम लिखे हुए हैं। अब इसको आप कैसे याद करेंगे, इसके लिए मैंने आपको हिंट लिखी हुई है सामने, एल एम एन फिर से M N P V Z, ये आप याद रखिएगा sequence L M N M N P V Z. इसमें आप एल के बाद दूसरा जो एम आ रहा है उसमें आप वन लिख दीजिए, यानी कि इधर से दूसरा, ठीक है, आपके लेफ्ट हैंड साइड से दूसरा, और उधर से राइट हैंड साइड से दूसरा यानी कि वी, ये दोनों ही वन लिख दीजिए, बाकी सबको टू कर दीजिए, ठीक है। जैसे कि मैंने क्रेनिया में बताया था कि शुरुआत का और आखिर का टू करना है, यहाँ पे क्या करना है, सेकेंड लास्ट इधर से और सेकेंड लास्ट दूसरी साइड से, दोनों ही साइड से जो सेकेंड नंबर आ रहा है सब पे वन लिख दीजिए आप, बाकी सबको डबल कर दीजिए। इसका मतलब बाकी सारी बोन्स जो है पेयर्ड हैं, ये जो एम और वी है ये सिंगल है, तो इसलिए 14 बोन्स आ गई। इनिशियल आप याद रखिएगा, बोन्स के नाम आपको ऑटोमेटिक याद आ जाएंगे, ठीक। अब हायोइड बोन, हायोइड बोन गले में प्रेजेंट होती है, सिंगल बोन होती है, इसका नाम याद कर लीजिएगा, हायोइड सिंगल बोन होती है, गले में प्रेजेंट होती है। ईयर ऑसिकल्स आप टर्म याद रखिए, MIS, M I S, malleus incus stapes, एक कान में तीन हड्डियां, मैलियस इनकस स्टेप्स, मिस, दो कान में दो मिस हो गई, यानी कि छह हड्डियां प्रेजेंट हो गई। Now the sternum, sternum is present between the ribs, ये एक सिंगल बोन होती है जो कि दोनों रिब्स के बीच में होती है, ठीक। अब रिब्स कितनी होती हैं, रिब्स होती हैं 24, 12 ऑन ईच साइड। इसमें आपको कितने नाम याद करने हैं, सिर्फ तीन नाम याद करने हैं, ट्रू, फॉल्स और फ्लोटिंग। ट्रू का मतलब वो रिब्स जो कि डायरेक्टली स्टर्नम से अटैच हैं, फॉल्स का मतलब वो रिब्स जो कि इनडायरेक्टली अटैच हैं, और फ्लोटिंग जो कि रिब जो कि स्टर्नम से अटैच ही नहीं है। तो सिर्फ तीन नाम याद कर लीजिएगा, ट्रू, फॉल्स, फ्लोटिंग। सात ट्रू रिब्स होती हैं, तीन फॉल्स होती हैं, दो फ्लोटिंग होती हैं। सिर्फ तीन नाम याद करने हैं, ट्रू, फॉल्स, फ्लोटिंग। आपकी 24 बोन्स यहाँ भी रेडी हो गई। Now comes the vertebral column. इसमें 33 बोन्स होती हैं, लेकिन कुछ बोन्स इसमें फ्यूज कर जाती हैं, तो ओवरऑल जो वर्टेब्रल कॉलम में बोन्स होती हैं वो 26 होती हैं। अब यहाँ भी आप घबराइए मत, आपको 26 नेम नहीं याद करने हैं, आपको सिर्फ थोड़े से नाम याद करने हैं। Cervical, thoracic, lumbar, sacral, coccyx, only five names. ये पांच नाम याद कर लीजिए, 26 बोन्स हो गई पूरी, ठीक है। सर्वाइकल जिसमें कि सात वर्टिब्री होती हैं, thoracic 12 vertebrae are present, lumbar में फाइव वर्टिब्री प्रेजेंट होती हैं, सैक्रम में वन प्रेजेंट होती हैं, एक्चुअली सैक्रम में फाइव होती हैं जो कि फ्यूज़ कर जाती हैं और एक बनाती हैं। कॉकिक्स में चार होती हैं, ये भी फ्यूज़ करके एक बना लेती हैं। तो आप सिर्फ पांच नाम याद रखिएगा, cervical, thoracic, lumbar, sacral, coccyx, ये पांच नाम याद रखिए। और बाकी ये भी याद रखिएगा सर्वाइकल में सात, थोरेसिक में 12, लंबर में 5, सैक्रल और कॉकिक्स में एक एक बोन होती है। तो ये पांच नाम याद रखिएगा, अपने आप आपको 26 बोन याद हो गई वर्टिब्रल कॉलम की भी। तो वर्टिब्रल कॉलम में 26 बोन, रिब में 24, स्कल में 8, फेस में 14, ईयर में 6, हायोइड स्टर्नम 1 और 1, टोटल 80। वही एक्सियल स्केलेटन में 80 बोन्स, 126 बोन तो अपेंडिकुलर स्केलेटन में था, टोटल 206। अब आप टाइम देख लीजिए, 10 मिनट हुए कि नहीं हुए। ये जो मैंने आपको फ्लो चार्ट बताया है ह्यूमन स्केलेटन का, इसको आप 2-3 दिन गैप पे फिर से एक बार देख लीजिएगा और इस तरह से 2-3 बार अगर आप देख लीजिएगा इस फ्लो चार्ट को तो गारंटी है आपको सारी बोन्स याद हो जाएंगी और आप कभी भी बोन्स नहीं भूलने वाले। Thank you.